नमस्कार दोस्तों, ElectricalAdventure चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बताएंगे फ्लोट वाल के बारे में। जो Submersible पंप होता है हमारा, जो पानी की टंकी होती है उसमें पानी भरने के लिए जो Submersible पंप होता है उसमें हम फ्लोट वाल लगा के दिखाएंगे कैसे फ्लोट वाल लगता है, जिससे हमारा पानी ओवरफ्लो होके फालतू में बहे ना, वेस्ट ना हो। इसलिए हम फ्लोट वाल लगाएंगे जिससे हमारे स्टार्टर को मैनुअली ऑन तो कर देंगे, लेकिन ऑफ वो फ्लोट वाल है वो ऑटोमेटिकली ऑफ कर देगा। तो स्टार्टर में पहले वोल्टेज चेक करते हैं। वोल्टेज 230 आ रहा है। हरा वाला बटन है ये ऑन का है, ये रेड वाला है ऑफ का है। तो दोस्तों कैसे हम फ्लोट वाल लगाते हैं, चलो हम पहले टंकी के पास में चलते हैं कैसे लगाते हैं। ये हमारी टंकी है। अब टंकी में फ्लोट वाल कहाँ लगाएंगे ये हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। पहले हम दो वायर लेके आए हैं स्टार्टर से। ये हमारा जो नीचे स्टार्टर है वहाँ से हम दो वायर लेके आए हैं। यहाँ नीचे हमारा स्टार्टर है, इससे दो वायर लेके आए हैं। इन वायर्स को कैसे हम फ्लोट वाल में कनेक्शन करेंगे वो आपको हम बताएंगे। पहले ये जो फ्लोट वाल है ये नॉर्मली एनसी होता है। ये जैसे ही टंकी भर जाती है तो ये फ्लोट वाल ऊपर उठ जाता है, तो ये एनओ हो जाता है। देखिए हम आपको प्रैक्टिकल करके बताएंगे। एनसी है, जैसे ही हम फ्लोट वाल भरे, टंकी भरेगी फ्लोट वाल ऊपर उठेगा तो ये एक नोक है वो बाहर निकलेगा। फिर जो ऊपर रिले लगी हुई है वो उसको, ये नॉर्मली एनसी होता है, इसको एनओ कर देगी। तो पहले तो हम ये होल कर लेते हैं टंकी के टॉप पे, जहाँ पर जो ओवरफ्लो वाला पानी निकलता है उसके थोड़ा सा नीचे होल कर लेते हैं, ताकि हमारा टंकी भरे तो फ्लोट वाल पहले ही उसको स्टार्टर को ऑफ कर दे, तो पानी बहे ना, फालतू में पानी ना बहे। इसको ऊपर लगाने पे कोई फ़ायदा नहीं है। थोड़ा जो ओवरफ्लो वाला पानी का होता है ओवरफ्लो वाला, उसके थोड़ा सा नीचे लगाएंगे तो फ़ायदा होगा, ताकि फ्लोट वाल से हमारा जो Submersible पंप होता है, जो ड्यूअल स्टार्टर होता है, वो उसको ऑफ कर दे। तो इसको पूरा प्रॉपर तरीके से होल कर लेंगे ताकि हमारा फ्लोट वाल एकदम सही लगा जाए। तो ये देखो हमने बाहर लगा के दिखा दिया है किस टाइप से आप ये फ्लोट वाल लगाएंगे। तो पहले ये फ्लोट वाल लगा के देखते हैं, अंदर लगाते हैं कि ये सही तरीके से इसका होल हो गया कि सही तरीके से होल कर लेते हैं पहले, तो फिर इसको हम लगाते हैं। देखो ये, हाँ ये लग गया। अब देखो ये जैसे ही पानी आएगा, टंकी भरेगी तो ये ऊपर उठ जाएगा, तो ये एन, जो एनसी होता है उसको एनओ कर देगा, जो हमारा स्टार्टर का एनसी होता है रेड बटन, उसमें ये इसके वायर लगेंगे। बताऊंगा कैसे लगेंगे आपको। जो ओवरफ्लो वाला है उसके देखो नीचे ही है, दो तीन इंच नीचे ही है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ओवरफ्लो नहीं होगा। ये पहले ही एनसी एनसी को एनओ कर देगा, स्टार्टर को ऑफ कर देगा। इसको चूड़ी लगा के इसको टाइट कर देते हैं। पहले इसको प्रॉपर तरीके से टाइट करते हैं, कस देते हैं पूरा, ताकि ये पूरा टाइट हो जाए, हिले ना। और इसकी जैसे सेटिंग करेंगे वैसे ही रहे, फुल टाइट कर देंगे जितना टाइट हो सके उतना। तो दोस्तों ये लगाने से हमारा बहुत फ़ायदा है। जो हमारी Submersible पंप है इसको ये ऑटोमेटिकली बंद कर देगा, मैनुअली हमें चलाएंगे तो ऑटोमेटिकली इसको बंद कर देगा। इससे हमारा बहुत ही फ़ायदा होगा क्योंकि ओवरफ्लो पानी है वो बिल्कुल भी नहीं होगा, पानी वेस्ट नहीं होगा। ये इसकी रिले है, ये इसके ऊपर सेट कर देते हैं। अब अभी ये रिले सेट कर दी। अब इस पर हम सोल्डरिंग करेंगे। सोल्डरिंग से इसके दो जो वायर लेके आए हैं, नीचे से दो वायर लेके आए हैं, उसको सोल्डर की सहायता से इसमें जोड़ देते हैं ताकि ऐसे हम लगाएंगे तो लूज रहेंगे, लूज नहीं रहने चाहिए। लूज रहेंगे तो कार्बन आएगा और थोड़े दिनों में वो कार्बन आके वो हमारा जो वायर है वो काम नहीं करेंगे फिर। इसलिए हमें सोल्डरिंग करना सही सही रहता है, सोल्डरिंग करना भी चाहिए क्योंकि ऐसे हम जॉइंट करेंगे तो उसमें थोड़े दिन बाद में कार्बन आके वो वायर काम ही नहीं करेंगे। पहले ब्लैक वाले को कर देते हैं, वो दोनों कोई से भी एक एक को कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। अब इनको जो पाइप के सहारे सहारे हम नीचे ले जाएंगे। पहले इस पर हम टेप करते हैं, जो सोल्डरिंग हो गया इस पर अच्छे तरीके से टेप करते हैं ताकि इसमें बारिश की वजह से माउचर ना आए, मतलब कार्बन वगैरह ना आए, हमारे प्रॉपर तरीके से कनेक्शन है वो सही रहे। इसको हम बाद में अच्छी तरीके से कोई प्लास्टिक या कुछ भी से इसको ढक देंगे ताकि हमारा जो कनेक्शन है उस पर पानी ना गिरे और हमारा वायर है वो वहाँ से दूर ना हो, पूरा एकदम सही रहे। तो बारिश की वजह से इसमें दिक्कत आ सकती है, इसलिए इसको पूरी तरीके से टेप कर देते हैं। पूरा टेप हो गया, मतलब पूरा टेप कर दो जितना हो सके उसको पूरा ढक दो। बाद में इस पर कुछ ना कुछ लगा देना ताकि बारिश की वजह से इसमें कोई प्रॉब्लम ना आए। खुले रहेंगे तो कार्बन आएगा, कार्बन आएगा तो फिर ये काम नहीं करेगा। इसको जो पाइप है उसके सहारे सहारे हम नीचे ले जाएंगे स्टार्टर तक, ताकि ये भी हमारा जो वायर है ये बीच में ना आए और टूटे ना, और कोई भी इसको मतलब फालतू में पैरों में ना आए, इसलिए उसको पाइप के सहारे ले जाएंगे तो एकदम सेफ सेफ रहेगा ये। तो देख लिए, अब मैं पूरा तरीके से बाहर लगा दिया है। अब हम टंकी के अंदर भी आपको एक बार दिखा देते हैं कैसे क्या होता है। टंकी में आपको दिखाएंगे कि कैसे फ्लोट वाल है ये काम करेगा। ये फ्लोट वाल है, देखो अब ये लग गया है। अब जैसे ही टंकी में पानी भरेगा तो ओवरफ्लो के थोड़ा नीचे ही है ये, जैसे ही ओवरफ्लो के होगा, ओवरफ्लो से नीचे रहेगा तब ये फ्लोट वाल उड़ जाएगा। अब हम देखो वायर है वो स्टार्टर तक लेके आ गए हैं अंडरग्राउंड वायरिंग के ज़रिए, ताकि बीच में भी हमारा वायर ना आए। अब हम स्टार्टर को खोलते हैं। ये हमारा ड्यूअल स्टार्टर है। इस वायर को हम पहले कंड्यूट पाइप के द्वारा अंदर लेते हैं। देखो अंदर ले लिया, दोनों वायर को छील लिया है। अब जो हमारा रेड बटन है ये हमारा एनसी बटन है, एनसी होता है, इसको नॉर्मली एनसी होता है। जब इसको दबाते हैं ये स्टार्ट हो जाता है। जो ग्रीन वाला बटन होता है वो एनओ होता है और ये होता है एनसी। तो ग्रीन वाले को हम दबाएंगे तब वो एनसी हो जाता है और हमारा ड्यूअल स्टार्टर है वो चल जाता है। तो इस वायर को हम जो रेड वाला बटन है इसके एक टर्मिनल को हटा लेंगे, पेचकस की सहायता से इसको खोल लेते हैं। इसको एक वायर के अंदर हम दो वायर हो जाएंगे, एक जो एनसी वाला है खोलेंगे वो, और एक जो रेड बटन के ऊपर है खाली पॉइंट उसमें लगाएंगे, और एक जो निकालेंगे उसमें लगा देंगे। तो ये रेड वाला बटन है ये एनसी है और उसमें भी जो रिले लगी है वो भी एनसी है। जब फ्लोट वाल से दबेगा तब वो एनओ कर देगा इसको, तो हमारा स्टार्टर है जो ड्यूअल स्टार्टर है वो ऑफ हो जाएगा। तो पहले हम इसके रेड वाले बटन के एक टर्मिनल पर इसको कस देते हैं और फिर जो एक जो निकाला है वायर उसमें लगा देते हैं। नॉर्मल वायरिंग है, हम अपने घर में भी कर सकते हैं, किसी की इलेक्ट्रिशियन बुलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। एकदम हम अच्छे तरीके से हम भी कर सकते हैं। एक ये जो वायर निकाला था उसमें इसको जोड़ देते हैं। दो वायर जो आए हैं, एक जो वहाँ जहाँ से निकाला एक तो वहाँ पर लगा देंगे और एक ऊपर लगा देंगे जहाँ से वो निकला है। बस इसमें हम टेप कर देते हैं। इसको टेप करके पूरा प्रॉपर तरीके से इसको ढक देते हैं, मतलब टेप कर देते हैं ताकि ये टर्मिनल खुला ना रहे और ये इधर उधर कहीं टच ना हो। तो अब हम दोस्तों जैसे ही स्टार्ट करेंगे इसको मैनुअली, ड्यूअल स्टार्टर है इसको मैनुअली स्टार्ट करना पड़ेगा। और जैसे ही टंकी का पानी है वो ऊपर फुल होगा तो फ्लोट वाल ऊपर उठेगा और इसको एनओ कर देगा, एनसी को एनओ कर देगा रेड वाले बटन से। वो रेड वाला बटन जैसे मैनुअली हम दबाते हैं वैसे वो फ्लोट वाल काम करेगा। तो अब हम स्टार्टर को ढक देते हैं, वायर को अंदर लेके स्टार्टर को ढक देते हैं। फिर देखते हैं दोस्तों कैसे ये जो हमारा फ्लोट वाल है वो कैसे काम करता है, वो हमको प्रैक्टिकली तरीके से प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे कैसे क्या होता है। इसके बोल्ट को टाइट कर देते हैं और स्टार्टर में ये लग गया, हमारा फ्लोट वाल लग के रेडी हो गया। अब हमें चेक करना है कि वो हमारा फ्लोट वाल है वो प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। पहले एमसीबी को ऑन करते हैं, वोल्टेज चेक करते हैं, फिर यहाँ से हम ऑन करेंगे। अब हमारा Submersible पंप है वो ऑन हो गया। अब हम आते हैं टंकी के पास में, देखते हैं हमारा पानी आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो पहले हम चेक करते हैं हमारा पानी चल रहा है। अब धीरे धीरे पानी जैसे टंकी फुल होगी तो देखते हैं फ्लोट वाल काम करता है कि नहीं करता। जैसे टंकी फुल होगी ये फ्लोट वाल ऊपर उठेगा और जो एनसी है उसको एनओ कर देगा और ये बंद हो जाएगा स्टार्टर। तो हमारा ओवरफ्लो पानी है वो नहीं बहेगा फालतू में। अब देखो ये जैसे टंकी पानी फुल हुआ और ये ऊपर उठा और जैसे ऊपर उठते ही जो एनसी थी उसको एनओ कर दिया और ये स्टार्टर बंद हो गया। अब इसको हमें एक बार और करते हैं, ऑन करना पड़ेगा। ऑन तो हमें मैनुअली करना पड़ेगा, लेकिन ऑफ है जैसे हम क्या होता है ऑन तो कर देते हैं फिर इधर उधर कहीं काम में लग जाते हैं, फिर हम भूल जाते हैं कि हमारा Submersible जो पंप है जो पानी की टंकी में चला रखा है वो भूल जाते हैं, फिर वो ओवरफ्लो होके फालतू में पानी ऐसे बहता है। इसलिए हम फ्लोट वाल को यूज करते हैं ताकि हमारा जो पानी है वो फालतू में।